Hey guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके साथ जशन की वीडियो शेयर करने लगी हूँ। Heavy hair oiling, remove tangles and tie a juda की वीडियो शेयर करने लगी हूँ। फुल Hair Care Routine आज मैं उसकी शेयर करूँगी, ऑयलिंग करूँगी और टेंगल्स रिमूव करूँगी और लास्ट में मुझे उसका जूड़ा करना है। होप गाइस आपको वीडियो अच्छी लगे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को कर दे सब्सक्राइब। तो गाइज़, जैसे कि आप सबको पता है कि मैं जशन के बालों में मस्टर्ड ऑयल लगाती हूँ, सरसों का तेल लगाती हूँ, तो आज मैं उसके उसके बालों में यही वाला ऑयल फिर से लगा रही हूँ। मैंने उसे हेयर वॉश करवाया है और हेयर वॉश के बाद अब मुझे उसके बाल अच्छी तरह से सूख चुके हैं, उसके बालों पर ऑयलिंग करनी है। गर्मी बहुत ज़्यादा है, अगस्त एंड सितंबर के मंथ में ना चिप चिप इतनी ज़्यादा होती है कि हफ्ते में दो बार मुझे उसे हेयर वॉश करवाना पड़ता है। ऑयलिंग मतलब बहुत ज़्यादा मैं उसके बालों में नहीं कर रही हूँ, अब थोड़ी सी ऑयलिंग मैंने कम कर दी है क्योंकि जितना ज़्यादा ऑयल लगाती हूँ ना उतनी जल्दी उसके बाल बालों में खारिश होनी स्टार्ट हो जाती है, इचिंग हो, मतलब और तरह के उसके बाल हो जाते हैं। शायद गर्मी की वजह से ये सारी प्रॉब्लम्स हो रही हैं। सिर्फ तीन से चार दिन ही मैं मतलब उसके बालों बालों के निकलते हैं, उसके बाद मुझे फिर से हेयर वॉश करवाना पड़ता है। मस्टर्ड ऑयल पर्सनली मुझे इतना ज़्यादा अच्छा लगता है ना, मैं अपने बालों में भी मस्टर्ड ऑयल ही लगाती हूँ, अपने बच्चों के बालों पर भी यही वाला ऑयल लगाती हूँ। इसके रिज़ल्ट मुझे इतने ज़्यादा अच्छे लगते हैं। ना तो आपको मार्केट जाने की ज़रूरत है, ना कोई महंगा ऑयल ख़रीदने की ज़रूरत है। जस्ट मस्टर्ड ऑयल का यूज़ कीजिए, इसी से आपके बाल इतने ज़्यादा अच्छे हो जाएंगे। आप जशन को काफ़ी टाइम से देख रहे हैं, मैं यही वाला ऑयल उसको यूज़ करती हूँ। तो गाइज़, यहाँ पर एक बात मैं और बताना चाहती हूँ या फिर रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और वीडियो को लाइक भी कीजिए। आप जस्ट वीडियो ही देखते हैं, कमेंट भी कीजिए, वीडियो को लाइक भी कीजिए और सब्सक्राइब भी कीजिए प्लीज़ गाइज़। जशन की वीडियो तो वैसे भी आप सब काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हैं। तो देखिए, ऑयलिंग मैंने उसके बालों में कर लिया, बहुत ज़्यादा ऑयल मैंने उसके बालों में नहीं लगाया। टेंगल्स मुझे रिमूव करने हैं। जशन के बालों में टेंगल्स इतने ज़्यादा पड़ते हैं, हेयर फॉल की प्रॉब्लम उसे नहीं है, बट टेंगल्स उसके बालों में इतने ज़्यादा होते हैं कि सबसे जो मुश्किल मुझे लगता है ना वो टेंगल्स रिमूव करना ही लगता है। कम से कम आधा घंटा मुझे लग जाता है। वीडियो में तो मैंने इतना नहीं रिकॉर्ड किया, बट कम से कम आधा घंटा मुझे लग जाता है उसके बालों में से टेंगल्स को रिमूव करने में। इसके बाद मुझे उसका जूड़ा करना है। उसकी जो आ, मतलब ऑनेस्ट रूटीन है ना, वही मैंने आपके साथ शेयर की है। हर रोज़ उसके बालों पर मैं इसी तरह से जूड़ा करके रखती हूँ। पूरा वीक उसके बाल कवर रहते हैं, ब्रेड बनाकर जूड़ा करके रखती हूँ, जिस वजह से उसके बाल इतने ज़्यादा लंबे हैं, इतने स्ट्रॉन्ग हैं, इतने हेल्दी हैं, क्योंकि उसके बाल हर वक्त कवर रहते हैं, ब्रेड बनी रहती है या फिर ऑयलिंग मैं हर वक्त उसके बालों में करके रखती हूँ।
अगर हम अपने बालों को बहुत ज़्यादा ड्राई रखेंगे, बालों को खुला छोड़कर रखेंगे तो हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर हो जाते हैं। बालों, बाल बढ़ने कम मतलब ना बाल हमारे बढ़ने रुक जाते हैं। अगर हम बालों पर Oiling करके रखेंगे, हफ्ते में दो बार हेयर वॉश करेंगे, ब्रेड बना कर रखेंगे, बालों को कवर करके रखेंगे, रिबन डालकर रखेंगे ना, परांदी डालकर रखेंगे तो हमारे बाल बहुत जल्दी बढ़ेंगे। आप सिर्फ यही वाले तरीकों को अपना कर देख लीजिए, आपके बाल, बालों की लेंथ इतनी ज़्यादा इंक्रीज़ होगी ना। तो देखिए जशन के बालों में से अच्छी तरह से सारी अटके निकल चुकी हैं। आप देख सकते हैं कॉम्बिंग जिस तरह से मैं कर रही हूँ, एक भी टैंगल उसके बालों में नहीं है। अच्छी तरह से सारे टेंगल्स मैंने रिमूव कर दिए हैं। आधा घंटा मुझे लग गया था टेंगल्स रिमूव करने में। जशन के बालों में मैं कोई भी चीज़ का यूज़ नहीं करती हूँ, जस्ट आयुर शैम्पू और मस्टर्ड ऑयल से Oiling करती हूँ। इसके अलावा मतलब या फिर दही मैं कभी-कभी उसके बालों में लगा देती हूँ। कंडीशनर का भी बहुत कम मैं यूज़ करती हूँ उसके बालों पर। तो देखिए अब मैं उसके जूड़ा कर रही हूँ, ब्रेड बना रही हूँ। वो एक सिख बॉय है तो हमेशा हर वक्त इसी तरह से जूड़ा करके रखता है। आप उसकी ब्रेड देखिए, इतनी सुंदर, इतनी मोटी उसकी ब्रेड होती है ना कि इसके बाल किसी से भी संभाले नहीं जाते हैं। इसके बालों पर कोई भी जूड़ा नहीं कर पाता है, कोई भी ब्रेड नहीं बना पाता है, इतने हैवी उसके बाल हैं और पकड़ने में भी इतने सुंदर लगते हैं ना। जैसे कि आप वीडियो में देख रही हो कि उसकी ब्रेड इतनी ज़्यादा सुंदर है, इतनी मोटी ब्रेड है उसकी। सिख बॉय जो हैं वो इसी तरह से जूड़ा करके रखते हैं। तो जशन के बालों में मुझे परांदा डालने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है क्योंकि उसके बाल वैसे ही काफ़ी ज़्यादा लंबे हैं। अगर आपका बेटा एक मतलब अगर आप एक सिख फैमिली को बिलोंग करते हैं, आपका बेटा छोटा है तो आप उसके बालों में परांदी डाल सकते हैं, उससे जूड़ा भी काफ़ी ज़्यादा हैवी होगा और उसके बाल भी लंबे होंगे। तो देखिए इस तरह से मैंने पूरी ब्रेड बनाई है, मुझे उसका जूड़ा कर देना है। होप गाइज़ आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को कर दे सब्सक्राइब। तो चलिए गाइज़ अब मैं आपको मिलूंगी अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye.